आज वैशाक मा की पूर्णिमा है इस दिन भारत वर्ष के लिए महत्पून दिन के रूप में माना जाता है क्योंकि वैशाक मा की पूर्णिमा को गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था जो एक महत्पून दिवस के रूप में जाना जाता है थाजारों वर्ष पूर्व गौतम बुद्ध का जन्म लुम्वनी जो आज नेपाल में है उहां पर हुई थी इसी दिन भगवान गौतम बुद्ध को गया के बोधी विरिक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्थ हुआ था इसलिए इस दिन हिंदूओं और बौध के लिए महत्पून दिन के रूप में जाना जाता है आज का दिन इसलिए भी महत्पून है कि आज के दिन गंगाशनान करना पुन माना जाता है इस दिन दान देना पुन माना जाता है जिसमें पक्मान च्छाता का दान दिया जाता है भारत वर्स में ही नहीं बलकि नेपाल में अमार चीन में इस दिन को महत्पून मानते हैं और इस दिन जैसा की बताया जाता है कि सिर्फ महत्पून दिन ही नहीं है बलकि घरों को सजाया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि गया के बोधिवरिक्ष के नीचे तेल का दीपक जलाया जाता है। इत्र और दूद्ध मिलाकर वोधिवरिक्ष के नीचे जल चढ़ाया जाता है। और कहा जाता है कि गौतम बुद्ध भगवान विष्णु के नौमे अफ्तार के रूप में माने गये हैं। इसलिए इस दिन उपवाश करना महत्पुन बताया गया है। जैसा कि शास्त्र में कहा गया है कि इस दिन काफी महत्पुन है। आए हम सभी आज गौतम बुद्ध का जन्म दीन मनाएं। और यह सभी माह में शर्वोत्तम माना गया है। एकादिसी तिथी से चतुरदसी तिथी और पुणमा तिथी तक वैशाक मा को महत्पुन बताया गया। क्योंकि एकादिसी तिथी को अमरित की प्राप्ती हुई थी। दौदसी को अमरित की रक्षा की गई। तुरदसी तिथी को देपताओं में अमरित बाटा गया। और चतुरदसी तिथी को देपता दानब पर विजय प्राप्त किये। इसलिए कहा जाता है कि वेशाक माह सभी माह में शर्बुत्तम बताया गया, आज हम सभी भारत वर्ष में इस्तिथी को मना रहे हैं, धन्यवाग.